अस्सलाम वालेकुम क्रिएटर्स, आज हमारा टॉपिक स्टार यही ऐप है जो काफ़ी दिनों से मैंने इंस्टॉल कराई हुई है आपको। तो सबसे पहले इस ऐप को ओपन करके इसमें आपको डेली के पाँच क्रेडिट मिलते हैं, तो वो आपने क्लेम कर लेने हैं। ये पता नहीं आपने क्लेम किए हुए हैं पहले या नहीं किए हुए। मैंने आपकी खातिर काफ़ी सारे सिखाने की खातिर काफ़ी सारे क्रेडिट जमा किए हुए हैं। तो इस ऐप में चार पोर्शन हैं, आर्ट, फोटोग्राफी का और इलस्ट्रेशन का। इस इन सब में मतलब आर्ट आप सबको बताने की ज़रूरत नहीं है, ये सब आप जानते हैं कि आर्ट में हम मुख्तलिफ आर्ट स्टाइल, ड्राइंग्स, पेंटिंग्स वगैरह क्रिएट करते हैं, फ़ोटो में पिक्चर्स बनाते हैं और इलस्ट्रेशन में मुख्तलिफ़ तरह की इलस्ट्रेशन क्रिएट करते हैं। और चौथा इसमें your own style, आप अपना स्टाइल क्रिएट कर सकते हैं। आर्ट को देख लेते हैं सबसे पहले। जैसे आर्ट में ये फिर मुख्तलिफ सब स्टाइल्स हैं, लेरा है, फैंटेसी है, साइबर पंक है, पोर्ट्रेट है, तो ये मुख्तलिफ सारे स्टाइल्स हैं। हम कोई प्रॉम्प्ट लिखते हैं, पहले हम इसको इसी तरह सिंपल क्रिएट करके देखते हैं। ये आपको ऐड दिखाता है, फिर आपको आपका के रिज़ल्ट के लिए वेट करना पड़ता है। इसने हमारा ये इमेज, उसी तरह ये चार इमेज, जैसे बिंग चार इमेज देता है, चार इमेज हमारे लिए क्रिएट कर दिए हैं। ये आप देख सकते हैं कि मैंने लिखा था life under sea National Geographic style, तो ये चार इमेजेस क्रिएट हो गए हैं। इसमें जो फीचर्स हैं जो बताने वाले हैं वो आप ये देख सकते हैं कि इसमें से जो स्टाइल आपको पसंद है उसको इवॉल्व कर सकते हैं, रीटच दे सकते हैं, अपस्केल कर सकते हैं और वेरिएशन क्रिएट कर सकते हैं। कुछ इसमें पेड हैं, कुछ फ्री हैं। मसलन अगर मुझे ये स्टाइल पसंद है तो मैं वेरिएशन पे प्रेस करूँगा तो क्रिएट कर देगा। ये चल रहा है आपके सामने। नीचे इसमें भी प्री डिफाइंड प्रॉम्प्ट दिए हुए हैं जिनको हेल्प के लिए आप देख सकते हैं। ये क्रिएट हो चुके हैं, मैं इसे ओपन करता हूँ। अब जो स्टाइल मैंने सेलेक्ट किया था, चार वेरिएशन जनरेट कर दी हैं, ये आपके सामने है।
चार वेरिएशंस बन गई हैं। इवॉल्व पे प्रेस करूं, ये प्रॉम्प्ट फिर इवॉल्व आ गया है कि हम इसको मज़ीद चेंज करना चाहते हैं कुछ तो कर सकते हैं। मसलन हम इसमें यहाँ से हम कहते हैं कि इसी प्रॉम्प्ट को एब्स्ट्रैक्ट वर्ड में क्रिएट कर दे। मैं एब्स्ट्रैक्ट वर्ड चुन लिया है, ये एब्स्ट्रैक्ट वर्ड में उसी प्रॉम्प्ट को उसने जनरेट कर दिया है। अप स्केल भी कर सकते हैं आप इसमें से जो आपको पसंद हो। अप स्केल में इमेज की रेजोल्यूशन को अप स्केल कर देगा। एट एक्स तक अप स्केल करने के आपका वन क्रेडिट लगेगा और सिक्सटीन एक्स तक अप स्केल करने के आपका टू क्रेडिट लगेगा। ये रेजोल्यूशन दी हुई है, ये अप स्केल दबाते हैं हम और जब ये अप स्केल हो जाएगा तो हमें मैसेज आ जाएगा। कोई भी एरिया को अगर आप ड्रॉ करना चाहते हैं तो रीटच से आप उसे ड्रॉ कर सकते हैं। इस तरह ये फ़ोटो ऑप्शन है। अच्छा, स्टार्स ऐप की एक खूबी ये है कि इसमें भी आप अपना इमेज अपलोड करके और रीजनरेट कर सकते हैं मुख्तलिफ स्टाइल्स में। मिसाल के तौर पर मैं कोई इमेज यहाँ से अपलोड करता हूँ, सेलेक्ट कर लिया है। स्टार ज़ई ऐप ये आपको हफ्ते में एक आध बार ये चांस देती है कि आप कि आप अपना इमेज को सिलेक्ट करके तो आप उसको चेंज कर सकें। ये मैंने ऑलरेडी आपके लिए किए हुए हैं, मुख्तलिफ स्टाइल हैं, डिजिटल आर्ट और illustration, digital illustration, extreme detail, ये मैंने प्रॉम्प्ट बना के ये बनाए हैं। तो इस तरह आप अपने इमेज को भी अपलोड करके ट्राई कर सकते हैं। अब उसी प्रॉम्प्ट को हम फ़ोटो में पेस्ट करके चेक करते हैं। ये वही प्रॉम्प्ट है, फोटोग्राफी में चेक करते हैं। ये फोटोग्राफी है, वही सेम प्रॉम्प्ट ये फोटोग्राफी में उसका रिज़ल्ट है। इसकी वेरिएशन देख लेते हैं। ये वेरिएशंस क्रिएट हो रही हैं, ये उस प्रॉम्प्ट की डिफरेंट वेरिएशंस आ गई हैं।
तो ये आपको वेरिएशंस, अपस्केलिंग, इवॉल्व, रीटच का पता चल गया। पब्लिश में आप इस इमेज को स्टार्स आई पे पब्लिश कर सकते हैं, वो अपने प्लेटफॉर्म पे इसको डिस्प्ले करेंगे। इलस्ट्रेशन को देख लेते हैं। इसमें भी नीचे मुख्तलिफ स्टाइल है, मतलब हम थ्री डी में क्रिएट करते हैं इसी प्रॉम्प्ट को। फ्री ऐप है तो थोड़ा टाइम लेती है, पेड वर्जन भी ले सकते हैं आप इसका। ये थ्री डी में इल्यूजन क्रिएट कर दे। हम इसकी अपसेल, अब इसकी वेरिएशंस क्रिएट कर लेते हैं। ये इसकी वेरिएशंस हैं। अच्छा, इसमें इस ऐप में एक और खूबी भी है कि वैसे तो इसमें आपके चार्जेस लगते हैं, तो आप यहाँ पे प्रॉम्प्ट को डिज़ाइन कर सकते हैं। मिसाल के तौर पर आप your style में आए, अब यहाँ प्रॉम्प्ट बिल्डर दिया हुआ, आपने यहाँ पे वही पेस्ट किया, प्रॉम्प्ट बिल्डर पे आए, जो हमने स्टाइल पढ़े हैं, digital art, painting styles, comic, anime, soft water painting, तो ये डिफरेंट स्टाइल्स हैं, फोटोग्राफी, तो हम इसमें से कोई भी सेलेक्ट कर सकते हैं, जैसे वाइब्रेंट, फ्यूचरिस्टिक। अब ये सारे टैग्स उसने लगा दिए हैं। मैं फोटोग्राफी भी रहने देता हूँ, इसमें आप ये देखें स्टाइल, ये सारे लगा दिए उसने। आप अप्लाई करेंगे, ये सब आ गए। अब आप अपना प्रॉम्प्ट यहाँ पेस्ट करें, ये मैंने वही पेस्ट कर दिया, लेकिन ये ऐप इसे जनरेट नहीं करेगी क्योंकि ये पेड में है। अच्छा, अब आपने करना क्या है, ये प्रॉम्प्ट तो आपने बना लिया, इसको सिलेक्ट करें, सारे टैग्स इसमें ऑलरेडी सेट हैं, इसको कॉपी करें। कॉपी करने के बाद इसको आप बिंग में ले जाएं।
बिंग इमेज क्रिएटर पे आएँ, यहाँ उसको पेस्ट करें। ये जो आपको स्टाइल्स याद नहीं होते, नाम याद नहीं होते, तो स्टार्स ए आई ऐप का मैंने यही फ़ायदा देखा है कि वहाँ आप अपनी मर्ज़ी का प्रॉम्प्ट बनाकर और उसको पेड वर्जन है तो पेड वर्जन को आप छोड़ दें, उस प्रॉम्प्ट को यहाँ ले आएँ और ये देखें, ये खूबसूरत किस्म का आर्टिस्टिक, लेकिन वो अंडर सी उसने एक नई चीज़ जनरेट कर दी है। तो ये भी एक तरीका है कि हमें, क्योंकि पेंटिंग्स और पेंटर्स के नाम और दूसरी चीज़ें क्योंकि याद नहीं रहती, तो आप इस ऐप से फ़ायदा उठा सकते हैं कि यहाँ से प्रॉम्प्ट बिल्डर के थ्रू प्रॉम्प्ट जनरेट कर सकते हैं। अच्छा, इसमें कैनवस की ऑप्शन भी है, लेकिन वो सारी पेड वर्जन में है, फ्री वर्जन में फोर पॉइंट फाइव रेशो का पोर्ट्रेट कैनवस आप बना सकते हैं। जो बिंग में है वो वन पॉइंट वन स्क्वायर में बना सकते हैं और इसमें पोर्ट्रेट स्टाइल में बना सकते हैं। फिल्ट्रेशन रेट बढ़ाएंगे तो वो आपके क्रेडिट ज़्यादा खर्च होंगे। तो ये सारे उसकी रेजोल्यूशन इंक्रीज़ करने के लिए हैं। एडवांस ऑप्शन में जाएं, ये प्रॉम्प्ट बिल्डर को आपने एक्सप्लोर करना है और इससे स्टाइल मुख्तलिफ बनाने हैं। ठीक है, इसमें जनरल, करेक्टर, फोटोग्राफी, लैंडस्केप और ये डिफरेंट आप देख लें, पोर्ट्रेट वगैरह डिफरेंट व्हीकल्स के स्टाइल्स हैं। फिर नीचे फीचर्स हैं, फीचर सेलेक्ट कर सकते हैं। फिर ये मज़ीद पॉपुलर स्टाइल्स हैं, पॉपुलर टर्म्स हैं, सारी एक्सपेरिमेंट कर सकते हैं आप। ये जो हम ये सारी चीज़ें पहले पढ़ चुके हैं कि कैसे कैसे पेंटिंग स्टाइल्स, फोटोग्राफी स्टाइल्स, तो ये आप अपनी मर्ज़ी से एक्सपेरिमेंट कर सकते हैं। ठीक है, ये यहाँ से आप पूरा प्रॉम्प्ट जनरेट करके अपनी मर्ज़ी का और विंग में जाकर क्रिएट कर सकते हैं। बस ये थ्री डी के स्टाइल्स भी हैं, डूडल स्टाइल ये भी है, डूडल भी है। तो ये आप इसको स्टडी करें, इसमें इसमें आपके लिए बहुत कुछ है। नेशनल जियोग्राफिक जो हमने दिया है वो भी है।
ये वैसे पेड हैं, लेकिन आपके पास यही तरीक़ाकार है कि यहाँ से आप स्टाइल जनरेट करके फिर उसको बिंग में जाके इजीली कोई भी इमेज क्रिएट कर सकते हैं। मेरा ख्याल है आप आज का लेक्चर आपको इंटरेस्टिंग लगा होगा। चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें। और अब आपकी असाइनमेंट स्टार से प्रॉम्प्ट जनरेट करके डिफरेंट स्टाइल्स आपने बनाकर शेयर करने हैं। और अगर अपना इमेज आप अपलोड कर सकें, जो कि स्टार कभी कभी ऑप्शन देता है हफ्ते में एक आध बार, तो वो भी आप उसमें मुख्तलिफ स्टाइल इसी तरह इन्हीं में से ही पहले आप पिक्चर अपलोड करेंगे, अपलोड करके तो यहाँ से स्टाइल्स अप्लाई करके और आप अपने इमेज को जनरेट कर सकते हैं मुख्तलिफ स्टाइल्स में। शुक्रिया।